हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे नई YouTube video में। आज की video में बताऊंगा हम अपनी video me I बटन कैसे लगा सकते हैं, वो भी एकदम आसान तरीके से। और आपको बताऊंगा इस video में अगर हम I बटन लगाते हैं तो क्या उसके बेनिफिट होते हैं, यह सब देखेंगे हम इस video में। तो video बहुत ही यूज़फुल है, इम्पोर्टेंट है, इसलिए आप इस video को पूरा और ध्यान से देखिएगा, तभी आपको ये समझ आएगा कि कैसे हम I बटन लगा सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ I बटन के बेनिफिट के बारे में। अगर हम अपनी video me I बटन लगाते हैं तो आपका जो व्यूवर्स है वो video देख रहा है, आपका वो video उसे पसंद आ गया तो डेफिनेटली वो आपकी video और देखना चाहेगा। तो आपने I बटन लगा रखा है तो वो उस I बटन पर क्लिक करके आपकी वीडियोज़ और देखेगा, इससे आपके व्यूज़ बढ़ेंगे, व्यूज़ बढ़ेंगे तो आपके डेफिनेटली सब्सक्राइबर बढ़ेंगे, सब्सक्राइबर बढ़ेंगे तो आपका चैनल ग्रो होगा, यानी ग्रो होगा। अब आपको मैं बता देता हूं कि हम I बटन कैसे लगा सकते हैं अपने video पर, वो भी सिंपल तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन से। ये मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखाने वाला हूं, इसलिए आप इस video को पूरा और ध्यान से देखिएगा। मेरी video पसंद आई तो video को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस video को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। नए हो तो इस channel को subscribe कर लीजिएगा। चलो ले चलता हूँ मैं आपको मोबाइल स्क्रीन पर। हम आ गए हैं मोबाइल की होम स्क्रीन पर। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि किस तरह हम इजीली लगा सकते हैं I बटन। मैंने आपको एंड स्क्रीन लगाना बता दिया था, अगर वो नहीं देखा है तो आप I बटन पर क्लिक करके वो video देख लीजिए। अब मैं आपको बता देता हूँ कैसे हम लगा सकते हैं। पहले हमें क्रोम ब्राउज़र है उस पर क्लिक करना है। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद यहाँ पर हमें लिखना है YouTube. YouTube, अब यहाँ पर ये YouTube की साइट आ गई है, आपको इस YouTube साइट पर क्लिक करना है। सिंपल तरीके से यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए और यहाँ से आप क्रोम से इसे ओपन कर लीजिए। आफ्टर then आपको यहाँ पर जो थ्री बटन है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर थ्री बटन पर जैसे ही क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको डेस्कटॉप साइट ऑप्शन मिलता है। इस डेस्कटॉप साइट आपको क्लिक करना है। इससे क्या होगा, डेस्कटॉप साइट पर क्लिक करने से जिस तरह मॉनिटर में डिस्प्ले शो होता है ठीक उसी तरह शो होने लग जाएगा, जिससे हमारा वर्क है वो और इजी हो जाता है। आफ्टर then यहाँ पर आपको जूम करना है। जूम करने कर मैं आपको बता देता हूँ। फिर आपको जूम कर कर यहाँ पर जो अपना लोगो है चैनल का, उस लोगो पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है, आप देख पा रहे हो YouTube स्टूडियो। इस YouTube स्टूडियो पर आपको क्लिक करना है। आफ्टर then हम देखते हैं कि कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने आ जाता है। फिर मैं आपको जूम करके बता देता हूं ताकि हम आपको समझने में आसानी हो। यहाँ पर आप इस आइकन को देख पा रहे हो, इस आइकन पर आपको क्लिक करना है।
इस आइकन पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो जो हमने अब तक अपने चैनल में वीडियोज़ अपलोड कर रखे हैं वो हमारे सामने आ जाते हैं। फिर हमें जिस भी video पर I बटन लगाना है उस पर हमें क्लिक, जैसे मुझे एंड स्क्रीन लोगो लगाकर हम कैसे व्यूज़ बढ़ा सकते हैं इस पर मुझे लगाना है, तो मैं इस पर सिंपली क्लिक करूंगा। आफ्टर then यहाँ पर पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आप देख पा रहे हो, फिर यहाँ पर आप देख पा रहे हो कार्ड्स, यहाँ पर कार्ड्स लिखा है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब ये स्लाइड ओपन होने के बाद हमें जिस ड्यूरेशन पर हमें I बटन सेलेक्ट करना है उस ड्यूरेशन पर यहाँ से जैसे आप देख पा रहे हो ये ड्यूरेशन टाइम है, वहाँ पर अपन यहाँ पर लगा सकते हैं। जो जिस भी ड्यूरेशन टाइम में हमें हम चाहते हैं कि I बटन शो हो उसी ड्यूरेशन टाइम में हम सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं इस ड्यूरेशन टाइम में मैं चाहता हूँ कि I बटन शो हो, तो यहाँ पर मैं सेलेक्ट करके सिंपली जो video है वो मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैं चाहता हूँ कि हमारे ये वाला video है वो शो हो, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि इस तरीके से शो होने लग जाएगा। एक मिनट अट्ठावन सेकंड पर हमारा video है वो शो होने लग जाएगा I बटन का। और यहाँ पर सेलेक्ट करके आपको सिंपली यहाँ पर जो सेव है यहाँ पर आपको सिंपली सेव कर लेना है। तो इस तरह से हमारा जो I बटन है वो हम लगा सकते हैं। दोस्तों अगर आपको video अच्छी लगी है तो video को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस video को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को subscribe कर लीजिए। Thank you so much.